Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to Logic Pathshala. आज के इस video में हम कवर करने वाले हैं 19 July 2023 के important current affairs के क्वेश्चंस। daily current affairs के साथ साथ फ्रेंड्स हम एंड में स्ट्रेटेजी के, के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी कवर करते हैं। इसे आप रोज़ देखिए, जब कुछ ना कुछ क्वेश्चंस को कवर करेंगे तो आप डेफिनेटली यहाँ से भी क्वेश्चंस को प्रिपेयर करते रहेंगे। और सभी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके हर एक एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और इस video का जो pdf है वो आप लोग को हमारे टेलीग्राम से मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है। आप टेलीग्राम पर डायरेक्टली भी सर्च कर सकते हैं फ्रेंड्स Logic Pathshala 16। तो चलिए फ्रेंड्स अब बिना देरी से शुरू करते हैं सेशन को एक मोटिवेशन कोट से। Teachers can open the door but you must enter it yourself. देखिए टीचर्स ना आपके लिए रास्ता तो ओपन कर सकते हैं, आपके लिए डोर ओपन कर सकते हैं कि आपको जिस मंजिल तक जाना है उस मंजिल तक आपको एक तरीके से सपोर्ट दे सकते हैं। लेकिन अगर टीचर ने आपके लिए एक जो है रास्ता ढूंढा है या आपके लिए डोर ओपन किया है, लेकिन आपको उसके अंदर एंटर तो खुद से ही करना है ना। अगर आप चाहेंगे ही नहीं कि हाँ मुझे मैं एंटर करूँ तो क्या उस आप उस डोर में एंटर करके आगे बढ़ पाएंगे? नहीं। लेकिन जब आप खुद के अंदर से आपके अंदर एक आप खुद डिटरमाइन होंगे, खुद आपके अंदर कॉन्फिडेंस होगा कि उस डोर के अंदर आप एंटर कर लेंगे और आगे बढ़ेंगे, तभी आप अपनी मंजिल तक पहुंच सकते हैं। इसलिए अपने ऊपर आपको मोस्ट मोस्ट या कहते हैं ना कि खुद से आपको एक दृढ़ निश्चय करके आगे बढ़ना है अपनी लाइफ में। बाकी आप देखिए अपने लिए सपोर्ट ले सकते हैं, आप कहीं से जो है एक तरीके से मोटिवेट हो सकते हैं, लेकिन बढ़ना तो आपको खुद ही है आगे। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, which edition of the joint military exercise between India and Mongolia Nomadic Elephant 2023 begins at Ulan Bator Mongolia. देखिए यहाँ क्वेश्चन में पूछा है, क्वेश्चन में ही दो क्वेश्चन तो आपको बता दिए कि जो नोमेडिक एलिफेंट एक्सरसाइज है देखिए ये किस किस कंट्री के बीच में हुई, तो आपको आंसर होगा इंडिया मंगोलिया के बीच में। कहाँ ये एक्सरसाइज शुरू हुई है इसका वेन्यू भी याद रखेंगे, उलान बटोर मंगोलिया में। अब क्वेश्चन में पूछा गया है कि इसका एडिशन कौन सा शुरू हुआ है, तो ये इसका हुआ है फिफ्टींथ एडिशन स्टार्ट। तो ये एक्सरसाइज जो है वो आपकी 17 जुलाई को स्टार्ट हो गई थी, अब ये 31 जुलाई तक ये जो एक्सरसाइज है वो रहेगी इंडिया और मंगोलिया के बीच। इसमें देखिए भारतीय जो इंडियन आर्मी है उसके जम्मू कश्मीर जो लाइट इन्फेंट्री रेजिमेंट है उसके जो सोल्जर्स हैं और जो मंगोलियन आर्म्ड फोर्स यूनिट है 084 वो जो है इस एक्सरसाइज में भाग ले रही हैं। इन दोनों के द्वारा ये एक्सरसाइज को शुरू किया गया है। अब बात करें कुछ और अभी जो रिसेंट देखिए एक्सरसाइजेज हुई हैं, इससे हमारा रिवीजन हो जाएगा। तो अभी सेल्वेक्स एक्सरसाइज हुई थी जो कि इंडिया और यूएसए के बीच में हुई थी, सेवेंथ एडिशन, कहाँ पे हुई? कोची में।
इंडिया जापान के बीच में जिमेक्स एक्सरसाइज का सातवां एडिशन हुआ और ये एक्सरसाइज कहाँ हुई? विशाखापट्टनम में। नेक्स्ट एक्सरसाइज है फ्रेंड्स एक्स एक्वेरियन एक्सरसाइज, जिसका ट्वेल्थ एडिशन हुआ है इंडिया और मालदीव के बीच में हुई एक्सरसाइज। कहाँ पे हुई? तो इसका वेन्यू है चौबटिया, उत्तराखंड। नेक्स्ट अल मोहिद अल हिंदी नेवल एक्सरसाइज, ये एक्सरसाइज इंडिया और सऊदी अरेबिया के बीच में हुई और इसका आयोजन भी कहाँ पे हुआ था? सऊदी अरेबिया में ही इसका आयोजन किया गया। अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which states transport department has introduced a UPI payment system at inter state check post to curb corruption. किस राज्य के परिवहन विभाग ने भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने के लिए अंतर्राज्यीय चेक पोस्ट पर यूपीआई भुगतान प्रणाली को शुरू किया? कि जो स्टेट के अंदर ही देखिए जो चेक पोस्ट होते हैं ना, वहाँ पे जब आप मान लीजिए कभी आपका चालान वगैरह कट जाता है तो आप उसमें कैश दे देते हैं, लेकिन अब उसको यूपीआई के माध्यम से उसको शुरू किया गया ताकि जो करप्शन होता था उसको उस पर उसको रोक सके। और ये किस स्टेट के ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ने किया है? तो आंसर है आंध्र प्रदेश के जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है उनके द्वारा जो पेमेंट है उसको कैशलेस करने के बारे में बात कही गई है। ये जो पॉलिसी है इसमें क्या होगा, कोई भी देखिए इंटरमीडिएट्स नहीं होगा, कोई भी मध्यस्थ नहीं होगा और उसके और एक तरीके से करप्शन फ्री चीज़ें होंगी। तो नई जो पॉलिसी होगी इसे अभी 15 चेक पोस्ट पे जो है, जो भी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के 15 चेक पोस्ट हैं वहाँ पे इसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा। आंध्र प्रदेश की बात करते हैं फ्रेंड्स तो कैपिटल ओके यहाँ पे करिएगा फ्रेंड्स कैपिटल विशाखापट्टनम, क्योंकि नई कैपिटल हो गई है विशाखापट्टनम। चीफ मिनिस्टर हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी और वाई एस जगन मोहन रेड्डी जी के पास में मोस्ट एसेट यानी सबसे ज़्यादा संपत्ति है। गवर्नर है अब्दुल नज़ीर। राज्यसभा सीटें हैं 11, लोकसभा सीटें हैं 25 और असेंबली सीट है 175। नेशनल पार्क्स में है एक है पापीकोंडा नेशनल पार्क, दूसरा है श्री वेंकटेश्वरा नेशनल पार्क। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकती हैं यह है आंध्र प्रदेश की लोकेशन। ठीक है, अब बात करें आंध्र प्रदेश से कुछ और इम्पॉर्टेंट न्यूज़ की, तो देखिए अभी आंध्र प्रदेश की सरकार ने ई चिट एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। इसके अलावा जगन्ना अम्मा वोड़ी स्कीम भी आंध्र प्रदेश सरकार ने शुरू की थी। नेक्स्ट आंध्र प्रदेश सरकार ने स्वेच्छा प्रोग्राम को लॉन्च किया था। आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने रजनीश कुमार को अपना इकोनॉमिक एडवाइज़र अपॉइंट किया। तो ये हमारी हो गई इंपॉर्टेंट न्यूज़ आंध्र प्रदेश से रिलेटेड।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Which state has celebrated the Harela festival recently? हाल ही में किस राज्य में हरेला त्यौहार मनाया गया? तो हरेला फेस्टिवल मनाया जाता है उत्तराखंड स्टेट में। इससे मिलता जुलता फ्रेंड्स एक और फेस्टिवल है जिसमें कई बार क्या होता है ना कि हम कंफ्यूज हो जाते हैं, उसका नाम है फ्रेंड्स हरेली फेस्टिवल, ठीक है, लेकिन ये दूसरे स्टेट में मनाते हैं। हरेला है जो कि उत्तराखंड में मनाया जाता है और जो हरेली फेस्टिवल है फ्रेंड्स ये आपका जो है छत्तीसगढ़ में सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, तो इसलिए कंफ्यूज नहीं होएगा, दोनों अलग फेस्टिवल हैं। हरेला फेस्टिवल की बात करें तो ये जो फेस्टिवल है ये सिंबलाइज करता है happiness, prosperity, peace, environment, nature conservation. तो इन सभी को ये, इन सभी का ये प्रतीक है। और हरेला और एक और इंपॉर्टेंट फेस्टिवल याद रखेंगे बिठौली, ये दो प्रोमिनेंट फोक फेस्टिवल हैं उत्तराखंड के, जो कि उत्तराखंड में जो कुमाऊं रीजन है वहाँ पे इनको मनाया जाता है। अब आते हैं उत्तराखंड पे। तो उत्तराखंड की बात करें फ्रेंड्स तो कैपिटल यहाँ की है देहरादून और गैरसैंण। गवर्नर है गुरमीत सिंह, चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी। यहाँ की असेंबली सीट है सेवेंटी, राज्यसभा की सीटें हैं तीन, लोकसभा सीटें हैं पाँच। इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स में है Jim Corbett, Gangotri, Govind, Nanda Devi, Rajaji, valley of flower national park. इसके अलावा फ्रेंड जो टिहरी डैम है ये भी उत्तराखंड में है, भागीरथी रिवर पे। अब आते हैं उत्तराखंड से रिलेटेड कुछ current affairs को, तो इससे क्या और रिवाइज कर लेते हैं। चलिए, उत्तराखंड सरकार ने अभी लॉन्च किया था ए हेल्प प्रोग्राम को। नेक्स्ट वन लुमिनस जो है उन्होंने इंडिया का पहला ग्रीन सोलर पैनल फैक्ट्री को सेटअप किया, कहाँ पे? उत्तराखंड स्टेट में। नेक्स्ट फ्रेंड उत्तराखंड की उत्तराखंड जो है वो पहला स्टेट बना था जिन्होंने सेरीकल्चरिस्ट के लिए इंश्योरेंस स्कीम को शुरू किया था। एशिया का largest four metre liquid mirror जो टेलीस्कोप है इसे इनॉग्रेट किया गया उत्तराखंड स्टेट में। तो ये हमारे कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उत्तराखंड स्टेट से। तो फ्रेंड्स अगर क्वेश्चन में देखिए कोई स्टेट आई है, कोई कुछ आ, कोई किसी मिनिस्टर का नाम आया है, तो उनसे रिलेटेड अगर आप और भी current affairs को रिवाइज़ कर सकते हैं तो उन्हें करें, इसी से ही आप current affairs अपना स्ट्रॉन्ग कर पाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, which state has launched the Aapda Rahat Kosh 2023 website. तो अभी किस राज्य ने एक डिजिटल प्लेटफॉर्म की शुरुआत करते हुए आपदा राहत कोष जो वेबसाइट है इसे लॉन्च किया है? तो इस वेबसाइट को लॉन्च किया है हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने। अब इसका उद्देश्य क्या है इसको लॉन्च करने का? तो हिमाचल प्रदेश में जो डिज़ास्टर अफेक्टेड पीपल हैं उनकी सहायता करना, कि जो भी लोग आपदा से प्रभावित हुए हैं देखिए उन लोगों की सहायता करना ही इसका मेन उद्देश्य है।
हिमाचल प्रदेश की बात करें, कैपिटल है शिमला और धर्मशाला। चीफ मिनिस्टर हैं सुखविंदर सिंह सुक्खू। यहाँ के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं मुकेश अग्निहोत्री और गवर्नर हैं शिव प्रताप शुक्ला। हिमाचल प्रदेश से बात करते हैं तो अभी आपको याद होगा कि हिमाचल प्रदेश सरकार ने ग्रीन हाइड्रोजन पॉलिसी को फॉर्मुलेट किया। हिमाचल प्रदेश की सरकार जो है वाइट पेपर लेके आई थी on economic condition of state, कि स्टेट की जो भी इकोनॉमिक कंडीशन है उसको यहाँ पे बताया गया था। हिमाचल प्रदेश की सरकार ने एक प्रोजेक्ट शुरू किया था जिसे नाम क्या दिया, संजीवनी। नेक्स्ट फ्रेंड, हिमाचल प्रदेश की सरकार ने हिम डेटा पोर्टल को लॉन्च किया था। इसके अलावा फ्रेंड्स जो है हिमाचल प्रदेश ने टारगेट रखा है कि वो पहला ग्रीन एनर्जी स्टेट बन जाएगा कब, 2025 तक। हिमाचल प्रदेश का जो पहला बायोडाइवर्सिटी पार्क बनाया गया, ये बनाया गया हिमाचल प्रदेश के मंडी जिले में। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर जो है उन्होंने अपना कांगड़ा एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। तो ये हो गई हमारी important news friends Himachal Pradesh से रिलेटेड। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन है, who has been appointed as a chairman of Uttar Pradesh electricity regulatory commission. Uttar Pradesh विद्युत नियामक आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? आंसर इज अरविंद कुमार जो है इन्हें अपॉइंट किया गया है। और अरविंद कुमार जो है इन्होंने सक्सीड किसे किया है? राज प्रताप सिंह को जो है इन्होंने सक्सीड किया है। बात करें कुछ और अपॉइंटमेंट्स की जो अभी रिसेंट में हुए हैं, देखिए तो N A R E D C O जो दिल्ली चैप्टर है इसके प्रेसिडेंट बने Harshvardhan Bansal. First women director of I I T जो कि लीड करेंगी आई I T Zanzibar हुए, तो इनका नाम है Preeti Aghalayam. Indian tobacco company limited के सी एम डी बने Sanjeev Puri. Olympic council of Asia के प्रेसिडेंट बने हैं Sheikh Talal Fahad Al Ahmad Al Sabah. इसके अलावा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के चेयरपर्सन बने हैं शिव शिव कुमार सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a first women to lead the Reserve Bank of Australia in the 63 year history of the central bank. Central bank के 63 साल के इतिहास में रिजर्व बैंक ऑफ ऑस्ट्रेलिया का नेतृत्व करने वाली पहली महिला के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो कौन लीड करेंगी? Right answer is Michelle Bullock. तो फर्स्ट वुमेन है देखिए आरबीआई ऑफ ऑस्ट्रेलिया के इतिहास में जो कि इसको लीड करने वाली है, बैंक में यहाँ नेतृत्व करने वाली हैं। ऑस्ट्रेलिया की बात करते हैं, कैपिटल है कैनबरा, करेंसी है डॉलर और यहाँ के प्रेसिडेंट है एंथनी अल्बनीज।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है who has won the men single final at the Wimbledon title 2023। Wimbledon जो है ये तीसरा ग्रैंड स्लेम देखिए हुआ है जिसमें मेन सिंगल का टाइटल जो है वो किसने जीता है? तो ये जीता है फ्रेंड्स कार्लोस अल्कराज। तो कार्लोस अल्कराज जो है ये स्पेन के प्लेयर हैं और इन्होंने मेंस में देखिए जो सिंगल हुआ उसका टाइटल जीता है। चलिए ग्रैंड स्लेम की बात करें तो अभी देखिए सबसे पहला जो ग्रैंड स्लेम हुआ था वो ऑस्ट्रेलियन ओपन हुआ था। ये 1905 से मतलब इसकी शुरुआत हो गई थी और ये इसका सरफेस क्या है, ये हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। इसमें देखिए मेन सिंगल टाइटल किसने जीता था? सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने और वुमेन सिंगल टाइटल जीता था बेलारूस की आयरिना सबालेंका ने। उसके बाद दूसरा टूर्नामेंट जो हुआ था ग्रैंड स्लेम फ्रेंच ओपन हुआ था। इसकी शुरुआत हुई थी 1891 में और ये क्ले कोर्ट पर खेला जाता है, ठीक है। इसमें देखिए मेंस सिंगल टाइटल की बात करें तो सर्बिया के प्लेयर नोवाक जोकोविच ने जीता और इसमें वुमेन सिंगल का टाइटल जीता है पोलैंड की ईगा स्वितेक ने। उसके बाद विम्बलडन तीसरा देखिए ग्रैंड स्लेम है, ये 1877 में इसकी शुरुआत हो गई थी और ये ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है, इसका जो सरफेस है। और इसमें देखिए मेन सिंगल तो हमने बता दिया कार्लोस अल्कराज और वुमेंस की बात करेंगे तो उसमें विनर रही पोलैंड की मार्केता वोंद्रुसोवा। तो ये हमें अभी तक ध्यान रखने हैं, अभी तक तीन जो हैं आपके ग्रैंड स्लेम हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है friends, how many gold medals has won by India in Asian athletic championship और ये चैम्पियनशिप हुई बैंकॉक थाईलैंड में। तो इसमें पूछा गया है कि देखिए भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते। तो इंडिया की बात करते हैं तो इंडिया ने इसमें छः गोल्ड मेडल जीते हैं एशियन एथलेटिक चैम्पियनशिप में, जो कि हुई बैंकॉक थाईलैंड में। इंडिया ने वैसे टोटल देखिए 27 मेडल जीते थे और इंडिया ने थर्ड पोजीशन पे फिनिश किया था। यहाँ आप मेडल टैली में देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें वो देखिए सबसे ज़्यादा तो मेडल जापान ने जीते, उसके बाद इंडिया जो है तीसरे नंबर पे रहा था, छः गोल्ड, बारह सिल्वर और नौ ब्रॉन्ज मेडल, टोटल हो गए कितने, 27 मेडल जो हैं वो इंडिया ने जीते थे। याद रखेंगे दो तीन बातें पूछ सकते हैं, एक इंडिया के मेडल्स अलग-अलग भी पूछ सकते हैं, टोटल भी पूछ सकते हैं और ये चैम्पियनशिप हुई कहाँ पे, बैंकॉक थाईलैंड में। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे हो गए क्वेश्चंस कंप्लीट। चलिए अब बात करते हैं स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस की। तो आज का पहला क्वेश्चन है देखिए, which of the following is also known as Magna Carta of Indian education. किसे भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आंसर होगा वुड्स डिस्पैच को Magna Carta of Indian education के नाम से भी जाना जाता है। थोड़ी सी इसकी बात मैं आपको बता देती हूँ। देखिए सर चार्ल्स वुड जो थे ये board of control of English East India जो कंपनी थे उसके प्रेसिडेंट थे। इन्होंने 1854 में देखिए एक डेस्पैच जो है वो लॉर्ड डलहौजी को सेंड किया था, जो उस टाइम पे इंडिया के गवर्नर जनरल थे। उस पर उन्होंने सजेस्ट किया था कि जो प्राइमरी स्कूल्स हैं वो उनको अडॉप्ट करना चाहिए वर्नाकुलर लैंग्वेज को, हाई स्कूल को अडॉप्ट करना चाहिए एंग्लो वर्नाकुलर लैंग्वेज को on college level English medium के लिए, एजुकेशन के लिए। और इसे ही कहा गया था वुड्स डिस्पैच, और वुड्स डिस्पैच को ही कहा जाता है Magna Carta of the Indian education. Next question देखिए, अगला क्वेश्चन है the founder of Satya Shodhak Samaj was dash. Satya Shodhak Samaj के संस्थापक कौन थे? तो फ्रेंड्स इसकी जो शुरुआत की गई थी ज्योतिबा फूले के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। कब? इसको 1873 में महाराष्ट्र में जो है इसकी स्थापना की थी इन्होंने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the treaty of Surat was signed between which of the following powers. तो सूरत की संधि जो है वो निम्नलिखित में से किनके बीच में साइन की गई थी? सही आंसर है रघुनाथ राव एंड इंग्लिश। तो रघुनाथ राव और इंग्लिश के बीच में संधि जो है वो सेवेंथ ऑफ मार्च 1775 में जो है इसे साइन किया गया था। अगला question, from whom Gandhi ji received his first lesson of non violence and truth. Gandhi ji ने अहिंसा और सत्य की जो पहली शिक्षा है वो किससे प्राप्त की थी? Correct answer is Rajchandra Ravji Bhai. तो रामचंद्र रावजी भाई जो हैं इनसे पहली शिक्षा जो नॉन वायलेंस एंड ट्रूथ की है वो गांधी जी ने प्राप्त की थी। गांधी जी इनसे पहली बार कहाँ पे मिले थे? बॉम्बे में मिले थे। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। The title father of the nation to Gandhi ji was given by who among the following. Gandhi ji को फादर ऑफ नेशन या राष्ट्रपिता की जो उपाधि है वो किसने दी थी? और कई बार एग्जाम में क्वेश्चन बना है फ्रेंड्स, ये उपाधि उन्हें दी थी सुभाष चंद्र बोस जी ने। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा एग्जाम में इसको पूछा जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ हो गए हमारे क्वेश्चंस भी कंप्लीट। चलिए बात करते हैं अब रिवीजन क्वेश्चंस की, कल के क्वेश्चंस को रिवाइज कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, who has surpassed Harbhajan Singh to become the second highest wicket taker for India in international cricket. तो हरभजन सिंह को पीछे छोड़कर अब भारत के लिए दूसरे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बन गए? रविचंद्रन अश्विन। और फर्स्ट नंबर पे कौन है? तो फर्स्ट नंबर पे हैं अनिल कुंबले, जिनके सबसे ज़्यादा विकेट्स हैं। Next question, who will lead a five member Indian Indian contingent at the world weight lifting championship in Riyadh, Saudi Arabia? तो इसमें भारतीय दल का नेतृत्व करेंगी Mirabai Chanu. Which of the following company जिसने जीता golden peacock environment management award? तो ये अवार्ड जो है ये किसे मिला है? अडानी ट्रांसमिशन लिमिटेड को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which state has launched Gaja Kotha campaign to address the growing problem of human elephant conflict. Gaja Kotha अभियान जो है इस अभियान को शुरू किया है असम गवर्नमेंट ने। Next question, the Ministry of AYUSH has established AYUSH services for health care and AYUSH research facilities in which state? AYUSH मंत्रालय ने किस राज्य में स्वास्थ्य देखभाल और आयुष अनुसंधान सुविधाओं के लिए जो आयुष सेवाएं हैं उसको स्थापित किया है? तो ये कहाँ पे स्टार्ट की गई? गोवा में। Fourth energy transition working group की मीटिंग कहाँ पे हुई? इसका इस, इस मीटिंग का आयोजन हुआ गोवा में। पहली जो इसकी मीटिंग हुई थी फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे वो हुई थी आपकी बेंगलुरु में। उसके बाद इसका सेकंड एडिशन हुआ था गांधीनगर गुजरात में। नेक्स्ट याद रखेंगे तीसरा एडिशन कहाँ पे हुआ था? तो तीसरा एडिशन हुआ था फ्रेंड्स मुंबई में। और चौथा अब कहाँ हुआ है? गोवा में। अगला है India has sign an MOU with which country for the construction of three additional submarine under the P seventy five programme. तो इसके लिए इंडिया ने फ्रांस के साथ में एमओयू साइन किया है। Next, in which country relationships and sex education lesson have been made compulsory for 15 to 18 year olds in school? किस देश में स्कूलों में 15 से 18 वर्ष के बच्चों के लिए रिलेशनशिप और जो सेक्स एजुकेशन लेसन है उसको अनिवार्य कर दिया गया है? तो इसे मैंडेटरी करा है आयरलैंड में। सो क्वेश्चंस भी यहाँ कंप्लीट हो गए हैं फ्रेंड्स। कल देखते हैं जो क्वेश्चन हमने आपसे पूछे थे उनका आंसर क्या है। तो पहला क्वेश्चन था ऑपरेशन कन्विक्शन, ये शुरू हुआ उत्तर प्रदेश में। आईएनएस किरपान जो है वो इंडिया ने वियतनाम को गिफ्ट में दिया है। So thank you so much, आप सभी ने बहुत अच्छे आंसर किए। एंड पल्लवी कुमारी जी आपका बहुत शुक्रिया, आपने बहुत देखिए डिटेल में एक्सप्लेन भी किया, कई सारी चीज़ें आपने शेयर की। इससे देखिए क्या होता है ना कि आप जितनी चीज़ें शेयर करते हैं उतनी ही नॉलेज आपकी भी देखिए उसमें एकदम सेटल हो जाती है। तो आप लोग क्वेश्चन के आंसर हम लोगों को ज़रूर बताया करें। एंड दूसरा कमेंट है विनीत कश्यप, आपको भी थैंक यू सो मच। तो चलिए बारी आती है आज के क्वेश्चन की टेस्ट की। तो अब आपको भूलना नहीं है, आंसर करना है कमेंट बॉक्स में। पहला क्वेश्चन है when was Delhi declared as the capital of India? Delhi को भारत की राजधानी कब घोषित किया गया? और दूसरा क्वेश्चन देखिए, who said that India soul lives in village? ये बात किसने कही कि भारत की आत्मा गांव में बसती है? तो ये दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट भी है और बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाने वाले भी हैं। आप हमें आंसर करें कमेंट बॉक्स में। इसी के साथ आज का ये सेशन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है फ्रेंड्स। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स ज़्यादा से ज़्यादा, और प्लीज़ आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर आगे बढ़ाने का हमें भी मौका दें। तो thank you so much for watching this video.